हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका अकाउंट punjab national bank में है और आपने ऑनलाइन ही punjab national bank की इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करके या फिर पीएनबी वन एप्लीकेशन का यूज़ करके एफडी को ओपन कर रखा है और आप ऑनलाइन ही किसी भी कारण से अपनी एफडी को क्लोज करना चाहते हैं तो आप ये काम ऑनलाइन किस तरीके से कर सकते हैं। एफडी को क्लोज करने के लिए आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। आप अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर ही एफडी को क्लोज कर सकते हैं और एफडी का जो भी पैसा है वो आपके सेविंग बैंक अकाउंट में, जो भी बैंक अकाउंट आप सिलेक्ट करेंगे उसमें डिपॉजिट कर दिया जाता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि punjab national bank में आप किस तरीके से अपनी एफडी को मैच्योरिटी पीरियड से पहले ब्रेक कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं।
पीएनबी की नेट बैंकिंग का यूज़ करके अपनी punjab national bank की एफडी को क्लोज़ या फिर बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र को ओपन करके अपनी नेट बैंकिंग में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी एफडी को किस तरीके से क्लोज़ करना है उसके लिए देखिए ऊपर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको सेकेंड नंबर पर my account के ऑप्शन में आना है और यहीं पर एक बार फिर से सेकेंड नंबर पर आपको ओपन क्लोज अकाउंट का एक सेक्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर पे प्री मैच्योर एफडी क्लोजर इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा, जहां से आप अपनी punjab national bank की एफडी को क्लोज या फिर बंद कर सकते हैं। एक चीज़ का आपको ध्यान जरूर रखना है कि आपने punjab national bank में जिस भी एफडी को ऑनलाइन ओपन किया होगा सिर्फ उसी को यहाँ पे आप क्लोज कर पाएंगे। अगर आपने punjab national bank की ब्रांच में जाके या फिर ऑफलाइन मेथड से एफडी बनवाई है तो उसे आप यहाँ पे क्लोज नहीं कर पाएंगे, लेकिन ऑनलाइन बनवाई है तो उसे आप यहाँ पे क्लोज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एफडी को क्लोज करने के लिए सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है FD account to be close. यहाँ पे आपको अपनी एफडी के उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है जिसको भी आप क्लोज करना चाहते हैं। अगर आपने एक से ज़्यादा एफडी खोल रखी है तो यहाँ पे उसकी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी, वो अकाउंट यहाँ पे आपको शो करेंगे। उसमें से आपको उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है जिस भी एफडी को आप क्लोज करना चाहते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे पूछा जा रहा है कि एफडी का पैसा आप अपने किस बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं। जब भी आप अपनी एफडी को ब्रेक करते हैं तो उसका जो भी अमाउंट है वो आप अपने किस बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट को यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। उसके लिए यहाँ से आप ड्रॉप डाउन मेनू को ओपन करेंगे, आपके सामने सेविंग बैंक अकाउंट की लिस्ट आ जाएगी। जो भी आपके अकाउंट होंगे उसमें से आपको उस अकाउंट नंबर को, उस बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करना है जिसमें आप अपनी एफडी का पैसा लेना चाहते हैं। इतना करने के बाद में यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको फिल करना है और साथ ही साथ जो भी आपकी नेट बैंकिंग का ट्रांजेक्शन पासवर्ड है वो आपको एंटर करने के बाद में सबमिट कर देना है। इतना करने के बाद में आपकी punjab national bank में एफडी को क्लोज करने की जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाती है। उसके बाद में आपको 24 से 48 घंटे का वेट करना होगा। 24 से 48 घंटे बीत जाने के बाद में आपने जो बैंक अकाउंट यहाँ पे सिलेक्ट किया है उस बैंक अकाउंट में आपकी एफडी का पैसा और साथ ही साथ आपकी एफडी पे जो इंटरेस्ट आपको मिलने वाला था वो इंटरेस्ट आपके बैंक अकाउंट में ऐड कर दिया जाता है। यहाँ पे जो भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो थोड़ा बहुत इंटरेस्ट काटा भी जा सकता है, क्योंकि जब भी आप मेच्योरिटी पीरियड से पहले अपनी एफडी को क्लोज करवाते हैं तो उसमें थोड़ा बहुत इंटरेस्ट काटा जा सकता है। तो अगर आपका भी अकाउंट पंजाब नेशनल बैंक में है और आपने अपने पंजाब नेशनल बैंक के अकाउंट में fixed deposit या फिर एफडी को ऑनलाइन ही ओपन किया था, किसी भी वजह से आपको उसे क्लोज़ करना है या फिर बंद करना है, अब आप बिना ब्रांच जाए, बिना कहीं पे विजिट किए वीडियो में बताए गए प्रोसेस को फॉलो करके ये काम कर सकते हैं। आपकी एफडी का पैसा आपके सिलेक्ट किए गए बैंक अकाउंट में 24 से 48 घंटे के बाद ही क्रेडिट कर दिया जाता है। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर कीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जाके आप लिख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।